और आज सुबह एक और दुखद जो घटना है वो निकलकर सामने आई। आपको बता दें कि भारतीय क्रिकेटर ऋषभ पंत आज एक भीषण कार दुर्घटना का शिकार हुए और रुड़की से लौटते वक्त आपको बता दें कि ऋषभ पंत की कार का ये एक्सीडेंट हुआ, डिवाइडर से उनकी कार टकराई और इसी के साथ पैर और पीठ में उनको फिलहाल गंभीर चोटें हैं। राजधानी dehradun के निजी हॉस्पिटल में उनका फिलहाल इलाज चल रहा है। हालाँकि अभी डॉक्टरों की तरफ से जो हेल्थ बुलेटिन उनका जारी हुआ है उसमें ये कहा गया है कि उनकी हालत अभी स्थिर है और ये कहा जा सकता है कि हादसा जितना भीषण था, जिस वक्त तस्वीरें निकलकर सामने आई सोशल मीडिया पर, वो जाहिर तौर पर विचलित करने वाली थी, लेकिन बाल बाल ये कहा जा सकता है कि ऋषभ पंत यहाँ पर बचे हैं। गंभीर चोटें जाहिर तौर पर आई है, पैर में कहा जा रहा है कि बेहद जो गंभीर चोटें हैं वो उनको आई है। इसी के साथ आपको ये भी बता दें कि क्रिकेटर ऋषभ पंत की कार का एक्सीडेंट होने के बाद मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी की तरफ से भी जानकारी ली गई, उनके घर फोन करके उनकी मां से बातचीत की गई, उनके स्वास्थ्य की जानकारी ली गई है। साथ ही मुख्यमंत्री ने बातचीत करके उनकी मां से ये कहा कि बहुत जल्द ही ऋषभ पंत स्वस्थ होंगे, शुभकामनाएं उनकी है। और इसी के साथ जो इलाज है वो भी बखूबी उनका फिलहाल किया जा रहा है। मैक्स हॉस्पिटल के अंदर आपको बता दें कि फिलहाल ऋषभ पंत का जो इलाज है वो राजधानी dehradun में हो रहा है।
ठीक है। सो क्रिकेटर ऋषभ पंत अभी हॉस्पिटल में आए हैं और इनिशियली डॉक्टर्स की टीम उनकी देखभाल कर रही है, अंडर इवेल्यूएशन है वो, और uh, कुछ जांचों के बाद ही हम आगे डिटेल बता पाएँगे। और फिलहाल वो स्थिर, स्थिर हैं और ऐसी कोई चिंता की बात अभी लग नहीं रही है। डॉक्टर्स की टीम पूरा इवेल्यूएशन कर ले, उसके बाद एक डिटेल मेडिकल बुलेटिन उसके बाद दे सकेंगे।
सर बात बात कर रहे हैं, क्या बात हुई, कुछ बताया, कॉन्शियस हैं क्या कुछ है?
जी, अभी टीम उनसे बात भी कर रही है और उनके कहे अनुसार उनको जहाँ जहाँ के ऊपर चोट है उस हिसाब से वो इवेल्यूएशन भी कर।
तो आपको बता दें कि आज क्रिकेटर ऋषभ पंत का ये सड़क दुर्घटना हुई। सीसीटीवी फुटेज भी इस पूरी घटना का सामने आया है और बेहद ही खतरनाक तरीके से आप ये देख सकते हैं घटना किस तरह से जो गाड़ी थी उनकी मर्सिडीज के अंदर, मर्सिडीज खुद ड्राइव करके वो अपने घर पहुँच रहे थे। आग की गोला बनी हुई आप ये गाड़ी देख सकते हैं जो सीसीटीवी फुटेज में नजर आ रही है। और कहीं ना कहीं जब ये सीसीटीवी फुटेज दिखाई दी तो ये अंदाजा नहीं लगाया जा सकता कि जो व्यक्ति इसमें सवार था वो किस हद तक कहीं ना कहीं गंभीर रूप से वो घायल हुआ होगा। तो ये बड़ी अपडेट आप तक आपको बता दें कि सुबह जब ये पूरी घटना निकलकर सामने आई, जहाँ पर हादसे में ऋषभ पंत के पैर और पीठ में फिलहाल जो चोट है वो बताई जा रही है डॉक्टर्स की तरफ से भी। dehradun के फिलहाल मैक्स हॉस्पिटल में उनका इलाज इस समय जारी है और इलाज के दौरान डॉक्टर्स की तरफ से ये कहा जा रहा है कि फिलहाल गंभीर चोटें उनको कई जगहों पर है। इसी के साथ डिवाइडर से टकराने पर ये जो पूरी दुर्घटना है उनके साथ वो हुई। हादसे में पूरी तरह से उनकी जो कार थी वो जलकर खाक हो गई, आग के गोले में तब्दील उनकी कार हुई। रुड़की के पास गुरुकुल नारसन जगह पर ये पूरा जो हादसा है वो हुआ। वजह जो अभी तक सामने आई है उसमें झपकी लगने से ये हादसा बताया जा रहा है कि उन्हें हल्की नींद उनको आई और उस वक्त ही जो गाड़ी है वो डिवाइडर से टकरा गई। तो क्रिकेटर ऋषभ पंत का आपको बता दें कि इसके बाद मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी की तरफ से उनके परिजनों से, उनकी मां से फोन पर बातचीत की गई और फोन करके ऋषभ पंत के स्वास्थ्य की जानकारी भी मुख्यमंत्री की तरफ से ली गई है। और इसी के साथ आपको ये भी बता दें कि एक बेहद युवा चेहरा है ऋषभ पंत, जो बहुत कम समय में क्रिकेट से जुड़े हुए लोगों के दिलों में अपनी जगह बना पाए। और ज्यादा अपडेट के साथ हमारे साथ संवाददाता उपेंद्र राणा सीधे राजधानी dehradun से जुड़ गए हैं। तो उपेंद्र, फिलहाल किस तरह से ऋषभ पंत का जो इलाज है वो मैक्स हॉस्पिटल में चल रहा है और डॉक्टर्स अभी ये कह रहे हैं कि उनकी हालत अभी स्थिर है, लेकिन जाहिर तौर पर जो उनके फैन हैं, जो उनके समर्थक हैं, वो उनके जल्द स्वस्थ होने की शुभकामनाएं भी इस समय कर रहे हैं।
आ, बिल्कुल देखिए जिस प्रकार से जो है जो क्रिकेटर ऋषभ पंत है उनका dehradun के एक निजी अस्पताल में जिस प्रकार से जो है इलाज चल रहा है सुबह करीब जिस प्रकार से नौ बजे के करीब जो है यहाँ पर उनको लाया गया था और साढ़े पाँच बजे सुबह के करीब जो है जिस प्रकार से जो उत्तर प्रदेश uttarakhand का जो बॉर्डर है नारसन बॉर्डर वहाँ पर ये बड़ा हादसा हुआ था और जिस प्रकार से जो है कार एक्सीडेंट में डिवाइडर से जब कार टकराई थी तो काफ़ी तेज़ स्पीड में कार भी थी और साथ ही जिस प्रकार से जो है सुबह के समय uttarakhand में मौसम जिस प्रकार से ख़राब भी है और धुंध का जो है वो काफ़ी रहती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसे में बताया ये जा रहा है कि नींद की झपकी और धुंध के कारण जो है ये बड़ा हादसा जो है ये हुआ है और जिसमें ऋषभ पंत को काफ़ी गंभीर चोटें जो है वो आई है।
हम्म।
हालाँकि डॉक्टर्स का जब सुबह जब उन, उनसे मुलाकात हुई डॉक्टर से तो उनका ये कहना था कि स्थिर उनकी जो हालत है वो काफ़ी स्थिर है, खतरे से वो बाहर अभी हैं और जो उनको जो चोटें आई हैं घुटने में ज़्यादातर चोटें जो है उनको आई है और साथ ही सर पर और, और पीठ पर जो है उनको ज़्यादा चोटें आई हैं।
हम्म।
हालाँकि अभी जो है हेल्थ बुलेटिन जो है वो हालाँकि डॉक्टरों की ओर से अस्पताल की ओर से नहीं आया है, लेकिन ये बताया जरूर जा रहा है जिस प्रकार से जो इनपुट है ये ज़रूर है कि अभी हालात जो है उनकी स्थिर है और जो जाँचें हैं तो सभी जाँचें जो है वो की जा रही है और बीसीसीआई को भी कहीं ना कहीं डॉक्टर्स की अस्पताल की ओर से जो एक रिपोर्ट जो है वो क्रिकेटर ऋषभ पंत की जो है वो भेजी जाएगी।
हम्म। हम्म।
उसके बाद जिस प्रकार से लगातार मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी भी लगातार जो है पल पल की अपडेट जो है वो ले रहे हैं, मॉनिटरिंग वो लगातार कर रहे हैं, क्योंकि uttarakhand के एक युवा क्रिकेटर के तौर पर जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो है जिस प्रकार से उन्होंने खेल का प्रदर्शन किया।
बिल्कुल उपेंद्र, ठीक है, आप हमारे साथ बने रहिएगा, आपसे जानकारी हम लेंगे। फिलहाल हमारे साथ विपिन वत्स जुड़ गए हैं जो क्रिकेट कोच हैं और उनसे जानते हैं। विपिन, किस तरह से फिलहाल ऋषभ पंत क्योंकि लगातार खबरों में भी बने रहते हैं और uttarakhand से एक ऐसा चेहरा, युवा चेहरा जो कि भारतीय क्रिकेट में फिलहाल कहीं ना कहीं बुलंदी पर कहा जाता है और uttarakhand के ब्रांड एम्बेसडर भी वो रहे हैं। किस तरह से फिलहाल जो उनके चाहने वाले हैं, जो उनके फैन हैं, इस पूरी घटना के बाद उनमें भी क्या कुछ फिलहाल जो वो है वो सोच रहे होंगे और आप सब लोग जो क्रिकेट से जुड़े हुए हैं उनके दिलों में इस वक्त क्या चल रहा है?
सर मैडम के जो अच्छा प्लेयर होता है उसके लिए दुआएँ तो अपने आप ही निकलती हैं और ये तो आउटस्टैंडिंग प्लेयर है। मेरा जूनियर भी रहा है मेरे और हम लोग दिल्ली में साथ खेलते थे स्टूडेंट क्लब्स के लिए, तो हमारे साथ एक ही थे तारिक सिन्हा सर, और ये मेरा काफ़ी जूनियर था, लेकिन इसके अंदर एक बहुत बड़ी चीज़ थी डेडिकेशन, जिस चीज़ के पीछे लग जाता था वो पूरा करके छोड़ता था।
जी। हम्म। हम्म।
तो इस पर इस पर कृपा करेगा और ये अच्छा रहेगा। ऐसा नहीं है कि इसको जल्दी ही कुछ हो जाएगा, क्योंकि बहुत मेंटली और फिजिकली बहुत स्ट्रांग है।
हम्म। बिल्कुल, और कहीं ना कहीं पैर में जो चोटें आई हैं, डॉक्टर्स का ये कहना है कि कई गंभीर जो चोटें हैं उनको वो पैर में, पीठ में आई है, तो कहीं ना कहीं आगामी खेल पर भी उनका असर इस तमाम जो दुर्घटना हुई है उसका पड़ेगा।
तो मैडम ऐसा होता है कि जो फिजिकल स्ट्रांग होता है ना थोड़ा, तो थोड़ा टाइम तो ठीक होने में, लेकिन वो मेंटली और फिजिकल स्ट्रांग होने के नाते उसको जल्दी रिकवर कर लेते हैं।
हम्म। हम्म।
तो कोई मेजर ही बात हो जाए तो बात अलग है, अदरवाइज थोड़ा सा टाइम तो लगेगा उसको ठीक होने में, कर लेगा वो, मेरे हिसाब से वो कर लेगा।
हम्म। बिल्कुल, और कहीं ना कहीं आप सभी की शुभकामनाएँ साथ हैं और जिस तरह से पूरे प्रदेश से, देश से उनके लिए जो जल्द ही स्वस्थ होने की यहाँ पर शुभकामनाएं हैं वो भी दे रहे हैं। फिलहाल तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत धन्यवाद। तो उपेंद्र, फिलहाल मैं आपके पास आती हूँ कि देखिए आप बता रहे थे कि किस तरह से उनको गंभीर चोटें फिलहाल हैं और मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी की तरफ से भी उनकी मां से बातचीत हुई, हाल उनका जाना गया, साथ ही वो ये दिलासा देते हुए भी नजर आए उनकी मां को कि बहुत जल्द वो स्वस्थ होंगे और हम सबके बीच वापस खेल, खेल के मैदान में भी उतरेंगे।
आ, बिल्कुल, जो क्योंकि जिस प्रकार से है uttarakhand से एक बड़ा नाता जो है ऋषभ पंत का है और रुड़की से के ये रहने वाले हैं और आज भी जब वो आ, दिल्ली से जो है अपने घर रुड़की जो है वो आ रहे थे, आ, सुबह के समय ये बड़ा हादसा हुआ तो सभी को एक विचलित करने वाली ये घटना थी, सबके रोंगटे खड़े करने वाले और कहीं ना कहीं एक जिस प्रकार से देखा गया कि सभी की संवेदनाएँ जिस प्रकार से जो है ऋषभ पंत से जुड़ी हुई uttarakhand से खासतौर पर जो है इसलिए कह रहे हैं क्योंकि यहाँ से उनका बड़ा नाता है, यहाँ की उनकी जन्मभूमि भी रही है और यहाँ से जिस प्रकार से उनका जो प्लेटफॉर्म जिस प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खेल को लेकर रहा है और जिस प्रकार से अभी जो है एक कम उम्र में जो है इतना बड़े स्तर पर जो है वो खेल खेल रहे हैं, तो सभी की संवेदनाएँ जो है उनसे जुड़ी हुई है और सभी लोग जो है uttarakhand में भी दुआएं कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हालाँकि पूरा देश जो है आज दुआएं मांग रहा है कि जल्द से जल्द जो है ऋषभ पंत जो है हमारे बीच आए और दोबारा से वही खेल उसी तरीके से जो है क्रिकेट प्रेमियों को जो है वो दिखाए और पूरे देश को जो है अपना जो है खेल जो है फिर से वही दिखाए। और उसके लिए uttarakhand में लगातार सोशल मीडिया में लगातार जो है लगातार एक मैसेज चल रहा है, गेट वेल सून ऋषभ, सभी को इंतजार है आप जल्द स्वस्थ होंगे।
हम्म।
इन तमाम चीज़ों के और ईश्वर से बद्री केदार, भगवान बद्री और केदार से जो है वो प्रार्थना ही की जा रही है कि जल्द से जल्द जो है ऋषभ पंत हमारे बीच आए।
हम्म। हम्म।
खुद मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने जिस प्रकार से सीएम आवास से ऋषभ पंत की की मां से जो है फोन के जरिए जो है बातचीत की।
हम्म।
उन्होंने भी कहा कि जल्द जो है ऋषभ पंत हमारे बीच आएंगे, उनके लिए हर उनके ठीक होने के लिए जो है हर प्रयास जो है वो किया जाएगा, एक अच्छे से अच्छे जो है उनके इलाज जो है वो किया जाएगा।
हम्म।
बीसीसीआई की ओर से भी जिस प्रकार से एक मैसेज आया है कि वो भी लगातार पल पल की अपडेट जो है वह डॉक्टरों से ले रहे हैं।
हम्म।
उनका भी ये कहना है कि बीसीसीआई भी पूरा खर्चा जो है वो ऋषभ पंत पर जो है वो आ, आ, करेंगे और जो भी इलाज होगा वो तमाम इलाजों का खर्चा जो है करेगा और एक जल्द से जो है ऋषभ पंत हमारे बीच आए, इसके लिए जो है सभी क्रिकेटर्स हो, खेल प्रेमी हो, uttarakhand से जो लोग हैं या पूरे देश भर में जिस प्रकार से उन्होंने एक छाप जो है अपनी छोड़ी है, दिलों में एक छाप छोड़ी है, उसका ही एक नतीजा है कि सभी लोग जो है आज अपनी संवेदनाएं जो है वो प्रकट कर रहे हैं और लगातार यही दुआएं जो है वो कर रहे हैं कि ऋषभ पंत जो है वो जल्द से जल्द ठीक हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन अभी जिस प्रकार से जो है वो dehradun के एक अस्पताल में जो है वो भर्ती हैं, वहां पर उनका इलाज चल रहा है, पूरे टेस्ट जो है वो किए जा रहे हैं क्योंकि पूरी जिस प्रकार से स्थिति काफ़ी नाजुक बनी हुई है, काफ़ी हालांकि अभी स्थिर जो है उनकी अगर देखा जाए तो डॉक्टरों का कहना है कि सब कुछ स्थिर है, लेकिन जिस प्रकार का जो बड़ा एक्सीडेंट सुबह हुआ था और कार जिस प्रकार से धो धो कर जल गई थी, ऐसे में सबके रोंगटे जो है वो खड़े हो गए थे।
हम्म। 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 बिल्कुल। हम्म।
हालांकि और जिस प्रकार से सही समय पर जो है उनको इलाज भी मिल गया है, तो ऐसे में सब दुआएं कर रहे हैं कि जल्द जो है ऋषभ पंत हमारे बीच जो है वो आएंगे।
हम्म। हम्म। डॉक्टर्स अभी ये कह रहे हैं कि अभी अभी कुछ देर में जो है वो उनकी पूरी जो हालत अभी बनी हुई है उसको लेकर पूरा डेटा वो रखेंगे, हेल्थ बुलेटिन वो जारी करेंगे। और फिलहाल ये भी डॉक्टर्स ने कहा है कि वो कॉन्शियस स्थिति में है, बातचीत वो थोड़ी बहुत कर रहे हैं। अस्पताल के जो बाहर है क्या वहां भी समर्थक उनके जुटे हैं? क्योंकि जिस तरह से सोशल मीडिया पर आप बता रहे हैं कि गेट वेल सून ऋषभ, अभी जो है वो तमाम तरीके की दुआएं प्रार्थनाएं उनके समर्थक उनके फैन उनके लिए कर रहे हैं। तो फिलहाल अगर हम बात करें एक तो हेल्थ बुलेटिन कब जारी होगा उनका?
देखिए अभी जो हेल्थ बुलेटिन है कुछ ही देर बाद जो है ये माना जा रहा है कि हेल्थ बुलेटिन जो है वो जारी आ, होगा, क्योंकि डॉक्टर्स ने जब सुबह बातचीत हो रही थी तो उनका यही कहना था कि तीन से चार बजे के करीब जो है दूसरा हेल्थ बुलेटिन जो है वो जारी करेंगे और जो टेस्ट जिस प्रकार से जो है ऋषभ पंत का जो पूरी आ, की, की जाएगी उसके बारे में जो है बताया जाएगा कि किस तरीके की स्थिति जो है वो ऋषभ पंत की है।
हम्म। हम्म।
हाँ, समर्थकों की, की बात की जाए तो आ, किसी भी समर्थकों को जो है आ, वो अलाउ जो है वो अस्पताल में नहीं किया गया है कि, कि कोई भी समर्थक जो है वो वहां पर पहुंचे।
हम्म। हम्म।
उनके हालांकि उनकी माताजी उनके साथ जो है वो अस्पताल में है और उनके जो परिजन है उनके साथ में है, लेकिन अन्य कोई भी व्यक्ति जो है अस्पताल में नहीं है।
हम्म।
सभी को जो है वो बाहर किया गया है कि कोई भी जो है अस्पताल के बाहर नहीं रहेंगे।
हम्म।
जैसे ही ऋषभ पंत ठीक होते हैं उसी वैसे ही जो है उसकी अपडेट जो है वो दी जाएगी और अगर लगता है कि जो है हायर सेंटर भेजने की अगर ज़रूरत पड़ती है तो वो भी उसकी अपडेट जो है वो दी जाएगी।
हम्म।
तो हालांकि फिलहाल ऐसी स्थिति जो है वो नहीं बनी हुई है जिस प्रकार से डॉक्टरों का कहना था, और लेकिन अब जब हेल्थ बुलेटिन जारी होगा तो उसमें ये साफ हो जाएगा कि किस तरीके की स्थिति जो है ऋषभ पंत की है, आ, कितने आ, टाइम पीरियड के बाद जो है वो हमारे बीच लौट सकते हैं, कब तक वो ठीक होंगे, इन तमाम चीज़ों पर जो है वो डॉक्टर्स जो है वो जल्द से अपना अपडेट जो है वो देंगे।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन फिलहाल अगर बात की जाए तो अभी उनकी जो हालात हैं वो काफ़ी स्थिर बनी हुई है और जिस प्रकार का हादसा है और जिस प्रकार से लोगों के दिलों में जो है वो जगह ऋषभ पंत ने बनाई है, तो सभी लोग जो है अपनी संवेदनाएं प्रकट कर रहे हैं और सभी लोग जल्द से जल्द जो है उनको ठीक होने की जो है वो प्रार्थना जो है वो कर रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल। ठीक है, ठीक है उपेंद्र, बिल्कुल हम सभी की जो प्रार्थनाएं हैं वो उनके साथ है कि वो बहुत जल्दी स्वस्थ हों और हम सबके बीच वापस से लौटे। फिलहाल तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत शुक्रिया।